हाय फ्रेंड्स, आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल upscinfo24 में स्वागत है। तो दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और खुश होंगे। दोस्तों, ये जो वीडियो है ये GIC history का भाग पाँच है। तो अगर आप TGT, PGT और LT grade की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का ये पहला नंबर क्वेश्चन जो इक्यावन नंबर से शुरू हो रहा है। क्वेश्चन है फ्रेंड्स, किस भारतीय शासक ने अपने अधिकारियों एवं सिपाहियों को वेतन देने के लिए महादारी पद्धति को अपनाया था? महादारी पद्धति को किसने अपनाया था? तो ऑप्शन एक है टीपू सुल्तान, ऑप्शन दो है हैदराबाद बाद का निजाम, ऑप्शन थ्री है राजा रणजीत सिंह, ऑप्शन डी है बालाजी बाजीराव। तो आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी, राजा रणजीत सिंह ने अपने अधिकारियों एवं सिपाहियों को वेतन देने के लिए महादारी पद्धति को अपनाया था। तो महादारी पद्धति को किसने अपनाया? आंसर हो जाएगा राजा रणजीत सिंह, राजा रणजीत सिंह। आगे चलते हैं फ्रेंड्स, बावन नंबर क्वेश्चन, नाम लिंगानुशासन नामक ग्रंथ के लेखक कौन थे? नाम लिंगानुशासन नामक ग्रंथ के लेखक कौन थे? ऑप्शन एक है क्षेमेंद्र, ऑप्शन दो है कालिदास, ऑप्शन सी है अमर सिंह, ऑप्शन डी है लक्ष्मीधर। तो आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स अमर सिंह। अमर सिंह ने नाम लिंगानुशासन नामक ग्रंथ को लिखा है। अगला क्वेश्चन तिरपन नंबर क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। मुगल बादशाह जहांगीर के समय स्थित डच फैक्ट्री का प्रमुख कौन था? मुगल बादशाह जहांगीर के समय आगरा स्थित डच फैक्ट्री का प्रमुख कौन था? ऑप्शन एक है फ्रांसिस्को पेसर्ट और ऑप्शन बी है जोसेफ फ्रांसवा, ऑप्शन सी है थॉमस कॉनवे, ऑप्शन डी है लुई बेनोइट। तो आंसर जो हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए सही हो जाएगा, फ्रांसिस्को। ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा? फ्रांसिस्को पेसर्ट। अगला क्वेश्चन देखिए चौवन नंबर क्वेश्चन है फ्रेंड्स, झील के किनारे स्थित प्रारंभिक कृषि स्थल। झील के किनारे स्थित प्रारंभिक कृषि स्थल कौन था? ये आपको बताना है। ऑप्शन ए है चिराद, ऑप्शन दो बी है लहुरा देवा, ऑप्शन सी है मेहरगढ़, ऑप्शन डी है महदहा। तो आंसर जो हो जाएगा दोस्तों इसका बी हो जाएगा लहुरा देवा। लहुरा देवा झील के किनारे स्थित प्रारंभिक कृषि स्थल है। अगला क्वेश्चन पचपन नंबर, निम्नलिखित चोल शासकों में से मालदीव की विजय करने वाला प्रथम शासक कौन था? निम्नलिखित में से चोल शासकों में से मालदीव को विजय करने वाला प्रथम शासक कौन था, ये आपको बताना है। ऑप्शन ए है राज राज प्रथम, ऑप्शन बी है राजेंद्र प्रथम, ऑप्शन सी है राजाधिराज, ऑप्शन डी है राजेंद्र द्वितीय। तो आंसर जो हो जाएगा दोस्तों पचपन का ए सही हो जाएगा, राजराज प्रथम। राजराज प्रथम चोल शासक था जिसने मालदीव की विजय की थी। आ, आ, अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? निम्नलिखित में कौन सुमेलित नहीं है ये आपको बताना है। ए ऑप्शन है 1928 में साइमन कमीशन आया था भारत, ये सही बात है। 1928 में साइमन अरे 1928 में भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड का गठन किया गया था, ये भी बात सही है। 1928 में रमन प्रभाव का आविष्कार किया गया था, ये भी सही बात है। और 1928 में मदर टेरेसा का पहली बार भारत आगमन हुआ था, ये वाला आंसर गलत है। मतलब ये 1928 में नहीं आई थी, ये आई थी छः जनवरी, छः जनवरी और उन्नीस सौ उनतीस में, छः जनवरी उन्नीस सौ उनतीस इस डेट को ये कलकत्ता में आई थी मदर टेरेसा पहली बार जब भारत आई थी तो ये आई थी छः जनवरी उन्नीस सौ उनतीस को। तो फ्रेंड्स ये याद रखेंगे। तो गलत कौन है? डी वाला ऑप्शन गलत है, ये सुमेलित नहीं है, इसलिए हमारा आंसर डी सही हो जाएगा। और बाकी के 1928 में साइमन कमीशन का भारत आगमन हुआ था, सही बात है। 1928 में भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड का गठन किया गया था। 1928 में ही रमन प्रभाव का आविष्कार किया गया था। लेकिन डी वाला गलत ऑप्शन है, इसीलिए डी हमारा सही आंसर होगा। आगे संतावन नंबर क्वेश्चन है, स्लैश दी अर्थी में स्लैश या दी अर्थी में लिखा प्रारंभिक मध्यकाल का ग्रंथ है। स्लैश में लिखा प्रारंभिक मध्यकाल का ग्रंथ कौन सा है, ये आपको बताना है। हर्षचरित, रामचरित, नवशाशांक चरित, विक्रमादेव चरित। तो आंसर हो जाएगा दोस्तों बी रामचरित। रामचरित जो है दो अर्थीय में लिखा गया प्रारंभिक मध्यकाल का ग्रंथ है। अगला क्वेश्चन देखिए अंठावन नंबर, वॉइस ऑफ इंडिया के संपादक कौन थे? वॉइस ऑफ इंडिया के संपादक कौन थे? ऑप्शन ए है कोलिन क्लार्क, ऑप्शन बी है V F Malabari, option C है चार्ल्स इलियट, ऑप्शन डी है विलियम डिग्बी। तो आंसर जो हो जाएगा दोस्तों बी सही हो जाएगा, वी एम मालाबारी थे। वॉइस ऑफ इंडिया के संपादक वी एम मलाबारी थे।
अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? निम्नलिखित में कौन सही सुमेलित नहीं है ये आपको बताना है। संगठन दिया है और व्यक्ति है जो संबंधित है। ऑप्शन ए है यूनाइटेड इंडियन पेट्रियाटिक एसोसिएशन, किससे संबंधित है? सर सैयद अहमद खान से, ए वाला सही ऑप्शन है, मतलब सही सुमेलित है। यंग बंगाल आंदोलन, तो ए भी विवियन डरोजियो से, हेनरी विवियन डरोजियो से, ए भी सही है। और सी है बहिष्कृत हितकारी सभा ज्योतिबा फूले दिया है। फ्रेंड्स ए वाला गलत है क्योंकि ये सुमिलित नहीं है। बहिष्कृत हितकारी सभा इसको भीमराव अंबेडकर ने मतलब स्थापित किया था, तो ए वाला आपका गलत आंसर हो जाएगा और यही हमारा सही हो जाएगा। पूछा है कि कौन सुमेलित नहीं है, तो सी वाला सुमेलित नहीं है। और थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना कर्नल आलकट ने किया था, ये भी सही सही है। तो ए वाला सही है, ए वाला भी सही है और ए वाला भी सही है, इसलिए हमारा आंसर जो गलत पूछा है तो गलत ए वाला है, इसीलिए ए वाला सही आंसर होगा। तो हमारा जो आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वो आपका सी सही हो जाएगा कि सी सुमेलित नहीं है। यहाँ पे ज्योतिबा फूले ना होकर भीमराव अंबेडकर रहना चाहिए, इसलिए यह गलत है और ये हमारा आंसर सही होगा। आगे देखिए साठ नंबर क्वेश्चन है, अकबर की विजयों के संदर्भ में निम्नलिखित पर विचार कीजिए तथा उन्हें कालानुक्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। कालानुक्रमानुसार व्यवस्थित करना है अकबर द्वारा जो विजय किया गया था। तो ऑप्शन है इसमें दिया गया है कूट, कूट की सहायता से आपको सही उत्तर को चुनना है। ऑप्शन एक है इसमें ए बी सी डी दिया है, तो पहले तो आपको डेट मालूम होना चाहिए कि कौन सा किस डेट में हुआ था, तभी आप कर पाएंगे। उड़ीसा विजय आप लोगों को मालूम होगा, तो ये पंद्रह सौ बानवे में हुआ था। उड़ीसा विजय जब किया गया था तो ये पंद्रह सौ बानवे ईस्वी में किया गया था। और फिर इसके बाद सिंध विजय तो ये किया गया था पंद्रह सौ इक्यानवे में, ये हुआ था पंद्रह सौ इक्यानवे में। कंधार विजय सबसे अंत में हुआ था दोस्तों, ये हुआ था उन्नीस सौ अरे पंद्रह सौ पंचानवे में हुआ था। और ये बालुस्तान जो हुआ था ये कंधार से पहले ही कर लिया गया था विजय। कंधार को पहले बालुस्तान को करने के बाद ही अकबर ने वहाँ कंधार पे आक्रमण किया था। तो इस तरह आपका ये भी पंद्रह सौ पंचानवे में हुआ था, लेकिन ये शुरुआती में, साल के शुरुआत में ही हो गया था। और ये कंधार विजय जो साल के अंत में हुआ था, तो ये याद रखेंगे। तो इस तरह हम इसको प्रथम कर लेंगे, इसको द्वितीय कर लेंगे। पहला विजय ये हुआ था, दूसरा इसको किया गया था। अब इसका मिलान कर लीजिए आपको।
कौन सा आंसर सही हो जाएगा? तो आंसर आपका बी सही हो जाएगा। पहला मतलब साठ का क्वेश्चन का आंसर जो हो जाएगा बी सही हो जाएगा। पहले किया गया था सिंध विजय, उसके बाद किया गया उड़ीसा विजय, उसके बाद किया गया बलूचिस्तान विजय, उसके बाद किया गया कंधार विजय। तो एक क्रम याद रखिएगा, नोट कर लीजिएगा। आगे देखिए इकसठ नंबर क्वेश्चन, क्या मैं राजनीति में आपका ही बालक नहीं हूँ? हाँ, मैं थोड़ा कामचोर और थोड़ा भड़का हुआ जरूर हूँ। क्या मैं राजनीति में आपका ही बालक नहीं हूँ? हाँ, मैं थोड़ा कामचोर और थोड़ा भटका हुआ जरूर हूँ। महात्मा गांधी से अपने बारे में उपरोक्त कथन किसने कहा है? तो किसने कहा है ये बताना है आपको। मोहम्मद अली जिन्ना, सरदार वल्लभ भाई पटेल, मोतीलाल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू। तो आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स जवाहरलाल नेहरू। जवाहरलाल नेहरू कहते हैं कि क्या मैं राजनीति में आपका ही बालक नहीं हूँ? हाँ, थोड़ा मैं कामचोर और थोड़ा भटका हुआ जरूर हूँ। ये उक्ति महात्मा गांधी से जवाहरलाल नेहरू जी कहते हैं। आगे देखिए बासठ नंबर क्वेश्चन है, किन शासकों के सिक्कों पर धर्मीय या धार्मिक उपाधि उत्कीर्ण है? तो किन शासकों के सिक्कों पे धर्मीय उपाधि उत्कीर्ण है? ऑप्शन ए है कुषाण, ऑप्शन बी है शक, ऑप्शन सी है पल्लव और ऑप्शन डी है सातवाहन। तो आंसर हो जाएगा दोस्तों सी पल्लव। पल्लव जो हैं, पल पहलव जो हैं उनके सिक्कों पे धर्मी शब्द उत्कीर्ण है। तिरसठ नंबर क्वेश्चन, शेरशाह सूरी के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? शेरशाह सूरी के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है ये आपको बताना है फ्रेंड्स। ऑप्शन ए है कन्नौज के युद्ध के बाद वह भारत का शासक बना। ऑप्शन दो है उसने बंगाल के गवर्नर के पद को समाप्त कर सैंतालीस सरकारों में विभक्त किया कर दिया जो सीधे उसके नियंत्रण में थे। तो ये दोनों के दोनों जो है कथन या तथ्य जो हैं दोनों सही हैं दोस्तों, इसलिए आपका आंसर जो हो जाएगा सी सही आंसर हो जाएगा। इसका आंसर जो हो जाएगा आपका सी सही आंसर हो जाएगा, तो इसलिए आपका आंसर सी सही होता है। अगला क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये कई बार पेपर में पूछा गया है। त्रिपक्षीय संघर्ष के संबंध में निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा युग्म सही है, ये बताना है आपको।
मिहिर भोज, ध्रुव और धर्मपाल क्या त्रिदलीय संघर्ष में शामिल थे? तो ए वाला तो गलत हो गया दोस्तों, ए वाला नहीं था। सही में दोनों देखें तो ए वाला दोनों सही है। ये दोनों ही जो दिए गए हैं आप कथन वन और टू और थ्री, इन जो छः हैं ये सब शामिल थे। इसमें से ध्रुव भी नहीं शामिल था और शायद मिहिर भोज भी शामिल नहीं था। तो आंसर जो आपका हो जाएगा वो बी सही हो जाएगा दोस्तों, बी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए और इनको सही कालानुक्रम अनुसार व्यवस्थित कीजिए। निम्नलिखित घटनाओं पर विचार करना है और उसको कालानुक्रम अनुसार व्यवस्थित करना है। तो पहले तो इनका हमको डेट याद रहना चाहिए तो ही हम कर पाएंगे, ठीक है। तो पूना सार्वजनिक सभा कब स्थापित हुई थी? तो पूना सार्वजनिक सभा फ्रेंड्स हुई थी आपकी 1870 में, दो अप्रैल, दो अप्रैल, दो अप्रैल 1870 में जो है पूना सार्वजनिक सभा की स्थापना हुई थी। और बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन की स्थापना 1885 में हुई थी फ्रेंड्स, ये हुई थी 1885 में, इसको आप नोट कर लेंगे। और आपका ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की जो स्थापना हुई थी अठारह में हुई थी, अठारह में। और मद्रास महाजन सभा की जो स्थापना हुई थी फ्रेंड्स हुई थी मई में, मई अठारह सौ चौरासी में, मई अठारह सौ चौरासी में। अब इस डेट के अनुसार आप मिलान कर सकते हैं। तो सबसे पहले जो हो रहा है कम है वो अठारह सौ छाछठ, तो थ्री पहला ऑप्शन हो जाएगा, तो थ्री इसमें देखें तीन में है। अब दूसरा जो हो जाएगा अठारह सौ छाछठ के बाद अठारह सौ सत्तर आ रहा है, तो तीन और इसके बाद पहला, तीन और पहला जो होगा वही आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे तीन पहला मिल गया और हमको कुछ मिलाने की ज़रूरत नहीं है, तो हमारा ऑप्शन जो हो जाएगा सी सही हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए छाछठ नंबर क्वेश्चन, जो भी देश इस देश की जनता की भलाई का काम करता है, जो भी इस देश की जनता की भलाई का काम करता है वह चाहे मुसलमान हो या अंग्रेज, विदेशी नहीं है। 1916 में यह घोषणा किसने की थी? तो जो भी इस देश की भलाई, इस देश की जनता के लिए भलाई का काम करता है वह न तो मुसलमान है और न तो अंग्रेज है, चाहे वो अंग्रेज हो चाहे वो मुसलमान, लेकिन वह विदेशी नहीं है। ऐसी बात किसने की थी? तो ये बात की थी ये जो है बाल गंगाधर तिलक। बाल गंगाधर तिलक ने कहा था कि जो भी इस देश की जनता की भलाई के लिए काम करता है वह चाहे मुसलमान हो या चाहे अंग्रेज, लेकिन वो क्या है, विदेशी नहीं है। अगर भलाई का काम कर रहा है तो वो कोई भी है, लेकिन वो विदेशी नहीं है, ऐसा उनका मानना था। यह बात अगर देखें तो आपका उस समय एनी बेसेंट के लिए लागू होता है। भारत में सती प्रथा को समाप्त किया गया। भारत में सती प्रथा को कब समाप्त किया गया ये सभी को मालूम होगा, तो इसका आंसर हो जाएगा चार दिसंबर अठारह सौ उनतीस को। चार दिसंबर अठारह सौ उनतीस को सती प्रथा को समाप्त कर दिया गया था। आगे देखिए अड़सठ नंबर क्वेश्चन, पुलकेशिन द्वितीय के किस सामंत ने शब्दावतार नामक व्याकरण ग्रंथ की रचना की थी? किस ग्रंथ की? शब्दावतार नामक व्याकरण ग्रंथ की रचना की थी। किसने की थी ये बताना है। आलूप ने किया था, सोमराय ने किया था, पंडित उदयदेव ने किया था या गंगाराज दुर्विनीत ने किया था? तो आंसर हो जाएगा डी आपका गंगाराज दुर्विनीत ने किया था, विनीत ने किया था। ऑप्शन डी आपका सही है। आगे देखिए क्वेश्चन उनहत्तर नंबर, अलाउद्दीन खिलजी के प्रसिद्ध सेनापतियों में किसकी मंगोल के विरुद्ध लड़ते हुए मृत्यु हुई थी? अलाउद्दीन खिलजी के प्रसिद्ध सेनापतियों में किसकी मंगोल के विरुद्ध लड़ते हुए मृत्यु हुई? किसकी मृत्यु हुई थी ये आपको बताना है। ऑप्शन ए है जफर खां, ऑप्शन दो है नुसरत खां, ऑप्शन सी है अल्पत खां, अल्प खां, ऑप्शन डी है उलुग खां। तो आंसर जो हो जाएगा दोस्तों ये सही हो जाएगा जफर खां। जफर खां का जो जफर खां था वो अलाउद्दीन खिलजी का सेनापति था जिसका मंगोलों के विरुद्ध लड़ते हुए मृत्यु हो गई थी, मर गया था। अगला क्वेश्चन है सत्तर नंबर और इस वीडियो का आखिरी क्वेश्चन है, महाबोधि वंश के अनुसार निम्नलिखित में से कौन कालाशोक का पुत्र नहीं था? महाबोधि वंश के अनुसार निम्नलिखित में से कौन कालाशोक का पुत्र नहीं था ये आपको बताना है। तो ऑप्शन ए है कोरंडवर्ण, कोर, कोर, कोरव्य, नंदीवर्धन, उग्रसेन। तो आंसर जो हो जाएगा दो, दोस्तों उग्रसेन हो जाएगा। उग्रसेन कालाशोक का पुत्र नहीं था, ऐसा मोदी, महाबोधि वंश के अनुसार कहा गया है। तो यहीं पे ये वीडियो समाप्त होते हैं। उम्मीद करते हैं फ्रेंड्स ये वीडियो आपको पसंद आएगी। अगर वीडियो थोड़ा भी पसंद आए दोस्तों तो ज़रूर लाइक कर दें। लाइक आप करते हैं तो हमारा हौसला बढ़ता है और हम और मेहनत कर कर वीडियो बनाने का प्रयास करते हैं। बिना कुछ किसी को बिना हौसला दिए कोई कुछ नहीं कर सकता दोस्तों। अगर आप लोग हौसला के लिए बस लाइक करते हैं तो हमको ये उम्मीद होती है कि थोड़ा तो कुछ अच्छा कर रहे हैं, नहीं तो इस तरह सब नीरस टाइप का लगता है। तो इसलिए आप सभी लोग अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें फ्रेंड्स। अगर आपको चैनल अच्छा लगता है तो, नहीं तो मत सब्सक्राइब करिए। सभी को नमस्कार, गुड नाइट।